तरेश कॉंग्रेस की वर्चुल बैठक कोरोना संक्रमितों की मदद के लिए जलास्तर पर कंट्रोल रूम स्थापित करेगी कॉंग्रेस PCC प्रभारी अजय माकान ने ट्विट करती जानकारी लिखा जलास्तर पर कंट्रोल रूम स्थापित कर COVID पीड़ितों की सेवा की तैयारी शुरूर। सोनिया गांदी और राहूल गांदी के अहवान पर कुई बैठक। PCC एवं मंत्री मंडल के सभी सदस्य के साथ बैठक कुई वर्चियल बैठक में मुखी मंत्री गहलोद, PCC चीफ गोविन सिख जोटास्रा, सचिन पाइलिट, मंत्रियों समेथ जिला कॉंग्रेस अध्याक्ष और 90 वरिष्ट कॉंग्रेस नेता शामिर। PCC प्रभारी अजय माकर ने ट्विट कर दी जानकारी। इसकी वर्चियल बैठक, PCC प्रभारी अजय माकर ने ट्विट कर दी जानकारी। लिखास जिलास्तर पर कंट्रोल रूम स्थापित करेगी कॉंग्रेस। जानकारी के लिए न्यूज एडिटर अधीती नागर हमार सा दिली से कनेक्टिद हैं। अधीती जी, कोरोना संक्रेमितों की मदद के लिए जिलास्तर पर कंट्रोल रूम स्थापित करेगी कॉंग्रेस। अच्छा इनिशियेटिव। बिल्कुल देखिए, पूरे देश को साथ आके एक साथ इस कोरोना की महमारी से लना होगा और इसको लेकर लगातार जिसे ज्यादा प्रयास हो उत्रा जरूरी है और पार्टी अलगले पार्टी अपने सर पर करेंगी तो ज्यादा बहतर होगा क्यूंकि ऐसे समय में अब प जिले में दूर कहीं गाओं में बैठा है उसको अगर इमिजेट मदश ताइए तो उसको क्या राजिस्तान में जैपूर, जोधपूर और जो पास का जो है संभाद सरीय जो जगह है वहाँ जाकर वहां से मरत निलपाएगी जिसमें काफी देरी हो जाती है और इसके चलते ह जाती है और इमिजेट मदश करा पाएगा और अगर इमजेंटी केस होगे तो फिर वही कंट्रोल रूम उसको किसी पास के निल्जी या सरकारी बड़े अस्पताल न भरते करा सकते हैं आपको बता दे हैं कि PCC प्रभारी अज्यमाकर ने ट्वीट कर किसकी जानकारी दिया ह और माकर ने लिखा है कि राज़तान जिरास्तर पर कंट्रोल रूम सापत कर कोविट प्रीटों की सेवा की कयारी शुरू कर दी गई है कॉंग्रेस अज्यक्टर और राहूल गामी ने आवान किया है PCC मंत्री मंदल के सबी सब्दस्टे को साथ बैठक कुई है और आपको ये भी बता दे कि वर्ट्वल बैठक में मुक्तिमस्टी एस्टों गैलों की मौजूद से और राजस्टान की PCC अध्यास गोविस्टि रोटासरा तौंप विदायक सब्सक्राइब और तमाम मंत्री गंदी मौजूद रहे और जिसमें जो नव वर्टमान की जिला अब्देक्श है वो भी भी से मौजूद रहे बहुत बहुत शुक्री अधिती जी तमाम जानकारी के लिए तो जलासतर पर कंट्रोल रूम स्थापत करेगी कॉंग्रेस प्रदेश कॉंग्रेस की वर्ट्चॉल बाटा कुई जिसमें तमाम मंत्री मंदल के सदस्य और PCC के लोग मौजूद रहे